आज हम पढ़ने वाले हैं एक पोएम जिसका नाम है Fire and ICE और इसके पोएट हैं रॉबर्ट फ्रॉस्ट। तो यहाँ पे जो पोएट है उन्होंने कहा है some say the world will end in fire, some say in ice. तो यहाँ पे कहा गया है कि कुछ लोग कहते हैं कि जो वर्ल्ड है, ये दुनिया है, ये ख़त्म हो जाएगी आइस से, और कुछ लोग कहते हैं कि ये दुनिया जो है ख़त्म हो जाएगी आग से। तो यहाँ पे जो आग और आइस का असल मतलब यूज़ किया गया है वो ये नहीं है कि पूरी दुनिया में आग लग जाएगी और ये दुनिया ख़त्म हो जाएगी, या फिर पूरी दुनिया में बर्फ़ गिर जाएगी और ये दुनिया ख़त्म हो जाएगी। ऐसा बिल्कुल नहीं कहा है यहाँ पोइट ने। यहाँ पे पोइट ये कहना चाहते हैं, यहाँ पे जो Fire शब्द यूज़ हुआ है वो डिज़ायर के लिए यूज़ हुआ है। डिज़ायर मतलब आप जो चाहते हो, जो आपकी इच्छाएँ हैं, जो अंदर आप सोचते हो, आपकी जो इच्छा है, सपोज़ ये होना चाहिए, मुझे ये मिलना चाहिए, मैं ये पालूँ, मैं वो पालूँ, वो चीज़। तो यहाँ पे जो पोएट है उन्होंने कहा है कि जो वर्ल्ड है, जो दुनिया है, ये ख़त्म हो जाएगी डिज़ायर से, ठीक है? क्योंकि लोग इतना डिज़ायर करेंगे, इतना आशा करेंगे, इतना मतलब सोचेंगे कि मुझे ये मिल जाए, मुझे वो मिल जाए, मैं ये कर लूँ, मैं वो कर लूँ, तो इस कारण से दुनिया ख़त्म हो सकती है। और कुछ लोग कहते हैं कि आइस से दुनिया ख़त्म हो सकती है, तो यहाँ आइस का मतलब क्या है? हेट, नफ़रत। आइस का मतलब क्या है? नफ़रत। तो हेट का मतलब यहाँ नफ़रत है। तो हम ऐसा भी कह सकते हैं कि एक दूसरे से नफ़रत करने से हम दूसरे से वॉर करेंगे और ये दुनिया ख़त्म हो जाएगी। तो यहाँ पे जो पोएट हैं उन्होंने ये बहुत एग्जैक्टली मीनिंग जो यूज़ किए हैं वो यूज़ किए हैं डिज़ायर और हेट को। From what I have tasted of desire, I hold with those who favor fire. अब यहाँ पे ये उन लोगों का फेवर करते हैं जो यहाँ पोएट हैं, वो कहते हैं कि जो लोग डिज़ायर मतलब कि जो लोग Fire को का फेवर कर रहे हैं, जो कहते हैं कि नहीं हेट से तो ख़त्म हो सकती है दुनिया, पता नहीं, लेकिन डिज़ायर से दुनिया ज़रूर ख़त्म हो सकती है, तो उन कुछ लोगों का साथ दे रहे हैं, उनका फेवर ले रहे हैं ये पोएट। और यहाँ पे ये चीज़ कही गई है कि इनको लगता है कि जो पल्ला भारी है वो डिज़ायर वालों का ज़्यादा भारी है, कि लोगों की इतनी महत्वाकांक्षाएँ हैं, लोगों के इतने डिज़ायर हैं, ड्रीम्स हैं, जो जो इस दुनिया का अंत कर सकते हैं, ठीक है, जो इस दुनिया को पूरा ख़त्म करेंगे, क्योंकि लोगों के जो ड्रीम्स हैं वो कभी ख़त्म ही नहीं हो सकते, दे आर एंडलेस। तो ये दुनिया ख़त्म हो जाएगी इसी कारण से। तो यहाँ पे पोएट ने ये चीज़ कही है।
But if it had to perish twice यहाँ पे पेरिश का मतलब है डाई अब इट किसको यूज़ किया गया है? इट यहाँ पे यूज़ किया गया है वर्ड के लिए। अगर इस दुनिया को दो बार मरना हो पेरिश मतलब कि दो बार मतलब पेरिश मतलब कि डाई और ट्वाइस मतलब कि दो बार। तो अगर पूरे वर्ड को दो बार मरना हो तो ऑथर कहते हैं आई मीन सॉरी पोएट कहते हैं I think I know enough of hate to say that for destruction ice is also great and would uh, suffice. अब यहाँ पे वो कहते हैं, वो दोनों तरफ़ की बातें करते हैं। पहले वक्त तो वो बोलते हैं कि मैं उन लोग के साथ हूँ जो डिज़ायर को बोलते हैं, जो आई, जो Fire को बोल रहे हैं, Fire के कारण जो दुनिया ख़त्म हो जाएगी, मैं उनके साथ हूँ। पर फिर से ये दोबारा अपनी बात चेंज करते हैं और कहते हैं कि अगर दो बार वर्ड को मरना पड़े तो मुझे लगता है कि हेट भी काफ़ी हद तक डिस्ट्रक्शन कर सकता है, बर्बादी कर सकता है। Hatred is used for destruction just because hatred से क्या होगा, नफरत से वॉर होगी एंड वॉर से युद्ध होगा, मतलब युद्ध ही होगा, युद्ध से क्या होगा, ये दुनिया जो है वो ख़त्म हो जाएगी। So is also great and would suffice. Suffice मतलब कि सफिशिएंट है, मतलब कि ये जो पोएट हैं दोनों तरफ हैं, ये इसकी तरफ भी हैं, Fire की तरफ भी हैं और आइस की तरफ भी हैं। तो यहाँ पे वो ये कहते हैं कि आइस भी सफिशिएंट है, इनफ है काफ़ी हद तक ख़त्म करने के लिए दुनिया। तो यहाँ पे ये जो पोएम है वो इतनी ही है, बहुत छोटी सी है। आई होप ये आपको समझ में आई होगी।